तो इसका जो पिस्टन है disc brake वाला उसे दबाते हैं अंदर, दब गया। अब इसका जो break pad है उसे फिटिंग कैसे करना है तो देख लो, एक तो हमको इस तरीके से फिट करना है और दूसरा लेना है। Hello guys, welcome back to my channel technos bike vlog. मेरा नाम है इम्तियाज। आज मेरे पास bajaj की Pulsar one twenty five bike है और ये टोटल चली कितनी है पहले तो वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि बाइक टोटल चली कितनी है। तो इसका जो टोटल है पैंतीस हजार, ये तो ट्रिप है, पैंतीस हजार तीन सौ पचासी किलोमीटर ये बाइक चली हुई है। और इसमें प्रॉब्लम ये हो गई है कि इसकी जो break pad है फ्रंट वाले break pad वो खत्म हो चुके हैं। पैंतीस हजार पे इसका फ्रंट break pad है, ब्रेक शू break pad वो खत्म हो गया, मैंने चेक कर लिया है। तो ये पैड को निकालेंगे, आप लोगों को दिखाएंगे फिटिंग कैसे करना है, चेंज कैसे करना है, कौन सा लगेगा, पूरी जानकारी आप लोगों को मैं वीडियो में दूंगा। पहले तो हमको बारह नंबर का जो बोल्ट है बोल्ट खोल लेना है, उसके बाद कैलीपर इसका बाहर निकाल लेना है। बोल्ट को मैंने पहले लूज कर लिया था, कैलीपर को हमको बाहर निकालना है, इस तरीके से निकल जाता है, ये निकल गया। इसके break pad आप लोगों को दिखाता हूं, देखो बिल्कुल ना के बरोबर बचे हुए थे, तो हमको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि बाइक मेरे पास सर्विस में आई है, तो इसे चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये बिल्कुल इसे ये समझ लो एंड हो चुका है इसका। इसका जो निकालते हैं break pad निकालना है, एलंकी लेना है पाँच नंबर की, पाँच नंबर की एलंकी लेना है और हमको इस बोल्ट को खोलना है, तभी हमारे जो पैड हैं पैड बाहर आएंगे। जो रॉड घुसा होता है ये रॉड को निकालना पड़ेगा। चलो मैं इसे खोल लेता हूँ और रॉड को निकालता हूँ बाहर, तो हमारे जो ब्रेक शू हैं break pad वो बाहर निकल आए। break pad और रॉड ये ये देखो पूरे खत्म हो गए हैं, थोड़ा सा बिल्कुल बचा हुआ है ना के बरोबर, ये चलने वाला नहीं है। अब हमको ये वाला जो पार्ट से इसे निकालना पड़ेगा क्योंकि ये भी जाम है, ये देखो ये पूरा जाम है। अगर ये हम फ्री नहीं करते तो हमारा व्हील फ्री नहीं होगा, ये फ्री करना पड़ेगा, इसे पंच करना पड़ेगा तभी ये निकले, क्योंकि ये पूरा जाम हो गया है। ये देखो पूरा बहुत हार्ड जाम है, निकालते हैं इसे, निकल जाएगा। अभी ये रबड़ फंस रही है, निकल गया। ये देखो पूरे इसके अंदर इतना जंग लग गया है, इसी वजह से जाम हो गया पूरा। इसे फ्री करना पड़ेगा। ये पट्टी है, ये पट्टी को भी फ्री करना पड़ेगा और बीच में एक पट्टी और होगी ये, इसे भी हमको फ्री करना पड़ेगा। बट इस इसको निकालने से पहले जो इसका पिस्टन है, दो पिस्टन है इसके अंदर, उनको अंदर करना पड़ेगा। तो चलो इसको यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डालते हैं दोनों पिस्टन पे, ये ये अब इनको दबा के अंदर लेके जाते हैं। इसको लेना है प्लास, कौवा प्लास लेना है और यहाँ पे कपड़ा लगा देते हैं ताकि यहाँ पे दाग ना पड़े, है ना। और इन पिस्टनों को दबाना है, देखो यहाँ से पकड़ के दबाना है ताकि ये अंदर चले जाएं, तभी हम चेंज कर सकते हैं। ये मैं दबाता हूँ, ये देखो अंदर जा रहा है। दोनों को इसी तरीके से दबाना है और अंदर लेना है। ये चला गया। अब इसी को भी इसी तरीके से दबाएंगे, एक ऊपर आएगा, दबा के रखना है दूसरे वाले को, ये बस। और अगर एक उठ रहा है एक नहीं, एक दबाने के बाद दूसरा ऊपर उठ रहा है तो एयर का जो बोल्ट होता है वो खोल देना दस नंबर वाला, तो पिस्टन आराम से दोनों नीचे चले जाएंगे। अभी देखो एक ऊपर एक नीचे हो रहा है, चलो इतने में हो जाएगा हमारा काम, बस break pad लग जाएंगे इतने में। इसको क्लीन करते हैं और ये वाली जो पट्टी है ये पट्टी को निकाल लेते हैं बाहर, ये क्योंकि इसको भी क्लीन करना पड़ेगा, इसके ऊपर ही break pad चलते हैं। अब इसको पूरा क्लीन कर लेते हैं और सारा कुछ मैं दिखाता हूँ। ये सारा कुछ जो है क्लीन कर लेता हूँ, पॉलिश पेपर मार के इसे भी क्लीन कर लूंगा और फिर break pad लेते हैं, फिटिंग कैसे करना है वो बताते हैं। अभी हमने इसे पूरा क्लीन कर लिया है, कैलिपर को भी क्लीन कर लिया, पिस्टन पे ऑयल पहले ही डाल दिया था, ये देखो। अब इसका जो बाकी का सामान है यहाँ पे हमने पॉलिश पेपर मार के इसे भी क्लीन कर दिया। दोनों जो इसकी पट्टी जिस पे पैड चलते हैं ये भी पूरे क्लीन हो गए। ये ये देखो। और इसके नए जो break pad हैं वो मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये रहे एंडोरेंस कंपनी के हैं, break pad ओरिजिनल है, एंडोरेंस बिल्कुल ओरिजिनल है, लोकल नहीं है। अगर ये लो, लोकल तो मान ही नहीं सकते क्योंकि जो यहाँ पे पाइप है disc वाला, यहाँ पे देखो एंडोरेंस लिखा हुआ है, तो जब ये ओरिजिनल है तो वो भी ओरिजिनल है, है ना। और इसके पैड भी आप लोगों को दिखाऊंगा, जो पैड इसमें से निकले हैं वो भी एंडोरेंस के ही है, ये एंडोरेंस। इसमें देखो मैं जो इसमें एक मिनट मैं पुराने वाले भी आप लोगों को दिखाता हूँ और नए वाले को दिखाता हूँ। ये देखो पूरा इतना इतना होता है, ये देखो कुछ भी नहीं है। तो इस हिसाब से पता कर हमको चलता है कि इसमें जो break pad है पूरी तरीके से ख़त्म हो गए हैं, नए break pad डालने की ज़रूरत है। यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसे क्लीन करके आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। कलर भी वही है और break pad भी वही है, एंडोरेंस। ये देखो जो कंपनी लगा के दिया वो भी एंडोरेंस के हैं, जो मैं लगा रहा हूँ वो भी एंडोरेंस के ही है, ये बिल्कुल ओरिजिनल है। चलो फिटिंग करते हैं फटाफट से सारा कुछ।
है पट्टी। सबसे पहले हमको इसको यहाँ पे लगाना है। देखो लगाना जरूरी है क्योंकि इसी के ऊपर जो है पैड चलते हैं, जिस पे ना हो तो नई मिल जाती है, नई लेके लगा देना शॉप पे, लेकिन लगाना जरूर। पट्टी लगा दिया। अब इसका जो हमने एक पार्ट्स ये वाला निकाला था, इस पे हमको लगा देना है ग्रीस, ताकि ये जो है फ्री रहे। और ये अगर जाम है तो फिर व्हील जाम होगा, व्हील फ्री नहीं होगा। चलो इस पे लगा लिया। इस पे एक पट्टी लगेगी और एक रबर लगेगी। ये इसकी रबर, रबर को देख लेते हैं किस तरीके से सेट करना है। तो इसको हमको इस तरीके से सेट करना पड़ेगा ये, और इस पे ग्रीस थोड़ी सा लगा देते हैं यहाँ पे, जहाँ पे ये बैठेगा। अब दोनों को बिठाना है। ये बैठ गया, देखो बिल्कुल फ्री है, ये बिल्कुल फ्री है। पे पट्टी लगाना है। चलो ये इस तरीके से लगा देते हैं। अब इसे पकड़ के रखेंगे। अब ये दोनों पार्ट्स को बिठा देंगे। ये बैठ गया। चलो दबा के चेक कर लेना, बैठ गया। अब लेते हैं break pad, break pad को बिठाते हैं। चलो ये पहले वाला उसी सामने वाली पट्टी में बिठाना है, बस बैठ गया। इसे पकड़ के रखेंगे। दूसरा वाला लेंगे, दूसरा वाला भी इसी तरीके से बिठाएंगे। इसको इधर बिठाना है, इधर पट्टी में, ये बस। अब इसका बोल्ट लेना है और बोल्ट लगाना है। बोल्ट को भी क्लीन कर लेना है, मैंने बोल्ट को भी क्लीन कर लिया। ये यहाँ पे बिठाते हैं और इसे टाइट कर देते हैं। थोड़ा सा दबाओगे नहीं बैठ रहा, थोड़ा सा दबा देना, ये बैठ जाएगा टाइट को। ये देखो बैठ गया। अब इसे टाइट कर लेते हैं पूरा। जो एलंकी है वो है पाँच एम एम की। ये देखो पाँच एम एम की एलंकी, पाँच नंबर की एलंकी लगेगी ये बोल्ट खोलने के लिए। पैड निकल गया वापस से, एक पैड निकल ही जाता है। चलो इसे वापस से बिठा देंगे, बैठ गया। अब इसका गैप बढ़ाएंगे, इसको उड़ार लेंगे, गैप इस तरीके से बढ़ा देंगे। ये देखो, ताकि जो प्लेट है डिश वाली उसमें ये बैठ जाए बिल्कुल अच्छे तरीके से। अब बिठा देते हैं, लेके जाना बीच, ये बैठ गया। अब इसके दोनों बोल्ट लगा के टाइट कर देते हैं कैलीपर को।
ये हो गया कंप्लीट। रबर यहाँ पे दबा देते हैं, कैलिपर भी लग गया, रबड़ भी। और अब इसका जो देख लेते हैं, अभी तो प्रेशर बना नहीं है, बन गया, ये देखो बन गया, ब्रेक लगने भी लगी, तो सही है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ व्हील को घुमाकर ब्रेक दबा के। तो प्रेशर तो बन गया है, हाई प्रेशर है, ब्रेक भी बढ़िया लग रही है। थोड़ा सा इसे हल्का जाम होगा वो चलेगा, वो थोड़ी देर के बाद थोड़ा चलाओगे दस किलोमीटर तक, पाँच किलोमीटर तक तो बिल्कुल फ्री हो जाएगा। नया पैड पड़ता है तो जाम थोड़ा रहता है। ये पैड कैसे चेंज करना ये वीडियो में आप लोगों को मैंने बताया। Pulsar one twenty five है, pulsar जो बाइक वन फिफ्टी है उसी के break pad लगेंगे इसमें। ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताना। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।